आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. So the question is, what will come in the place of question mark in the below series? आपको एक series दे रखी है, उसके बाद फोर्थ फोर्थ जगह पे आपके क्वेश्चन मार्क है और वहाँ आपको बताना है कि क्या होगा। तो सबसे पहला काम हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहला काम हम पता करते हैं कि फर्स्ट और सेकंड में किस तरह का पैटर्न फॉलो हुआ है। जो पैटर्न इन दोनों में फॉलो होगा वही पैटर्न हम इन दोनों में भी फॉलो कर देंगे, ठीक है ना। तो देखते हैं कौन, कौन सा पैटर्न फॉलो हुआ है। अगर देखिए, अगर मैं इनको नंबरिंग दे दूँ, ये फर्स्ट नंबर पे है, ये सेकंड नंबर पे है और ये थर्ड नंबर पे है। जब सेकंड इमेज में क्या हुआ, थर्ड नंबर वाला पहले आ गया, ओके, then first number वाला आया और उसके बाद सेकंड नंबर वाला आया, लेकिन रिवर्स होके, ठीक है, लेकिन रिवर्स होके मतलब उसका जो लेफ्ट था वो राइट हो गया, लेफ्ट जो राइट जो था वो लेफ्ट हो गया। तो ये पैटर्न हमें फॉलो करना है। अब हम सेम यही काम फॉलो करते हैं इस वाले में। इसको हम पहले नंबरिंग दे देते हैं वन टू एंड थ्री। तो सबसे पहले हमारे पास आएगा थर्ड नंबर वाला, फिर हमारे पास आएगा फर्स्ट नंबर वाला, फिर आएगा सेकंड नंबर वाला, लेकिन रिवर्स होके यही पैटर्न फॉलो करना है हमें, ठीक है। तो थर्ड नंबर पर हमारे पास क्या है, आर है ब्रैकेट में, तो पहले आएगा आर इस तरह से। सेकेंड नंबर पे हमारे पास, उसके बाद फर्स्ट नंबर वाला आएगा, फर्स्ट नंबर पे हमारे पास क्या है, ओम का साइन है, तो ये आ जाएगा सेकेंड नंबर पे। और फिर उसके बाद है सेकेंड नंबर वाला चीज आएगी जो रिवर्स में होके आएगी। सेकेंड नंबर पे हमारे पास एरो है जो इस तरह से है, जब इसका रिवर्स करेंगे तो कैसा बन जाएगा, ऐसा बन जाएगा, मतलब ये बन जाएगा। तो हमारा जो पैटर्न बना वो ये वाला बना। अब हम देखते हैं हमारे ऑप्शंस में से किसमें ये वाला पैटर्न जो है वो दे रखा है। तो अगर आप देखेंगे ऑप्शन फर्स्ट is wrong, ठीक है, हमारा पैटर्न नहीं है इसमें, ये ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन बी में भी हमारा वाला पैटर्न नहीं है, एरो बीच में है। ऑप्शन सी में पहले आर है, फिर ओम है, फिर एरो है और एरो रिवर्स है, मतलब ऑप्शन सी जो है आपका दैट इज करेक्ट ऑप्शन, और ऑप्शन डी जो है वो भी इनकरेक्ट है क्योंकि हमारे पैटर्न को फॉलो नहीं कर रहा है। Okay, thank you. Okay, just a minute, there are some options also. इसमें आपका सी ऑप्शन ठीक है और सी आपको दे रखा है फोर्थ नंबर पे, तो fourth option is your correct option. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।